हम सब stump cam presents ESPNcricinfo T20 time out Hindi में स्वागत है आपका। बांग्लादेश और नीदरलैंड्स के बीच मुकाबला, जहां पर एक बार ऐसा लगा था कि शायद आसानी से बांग्लादेश की जीत होगी, लेकिन सिर्फ 9 रन से जीती है बांग्लादेश। करेंगे इसी पर बात। स्वागत है आपका दीप दास गुप्ता हमारे साथ। और जिस अंदाज में ये मुकाबला चला, एकरमैन और जो गेंदबाज थे और जिस तरीके से वो बल्लेबाजी कर रहे थे मिकरन, उन्होंने तो डरा दिया था बांग्लादेश को, लगा था कि शायद मुश्किल में आ जाएगी ये टीम।
बिल्कुल सही कहा आपने। और यादें आ रही थी जो कल हमने देखा india को चेस करते हुए, लगभग उसी स्थिति में आज नीदरलैंड्स भी थी, चार विकेट जल्दी गंवा दिए थे। और साथ में कुछ यादें हमें निदास ट्रॉफी की भी आ रही थी जब सौम्य सरकार ने आखिरी ओवर डाला था भारत के खिलाफ और क्लोज हो गया मैच। और कहीं ना कहीं बांग्लादेश के ऊपर वो दबाव था क्योंकि ये पहली बार जो है बांग्लादेश जीती है सुपर ट्वेल्व, सुपर टेन या सुपर एट्स में, इस स्टेज में आके विश्व कप में। तो कभी कहीं ना कहीं वो दबाव ज़रूर था बांग्लादेश पे, तभी वो थोड़ा सा नर्वस भी दिख रहे थे।
और एकरमैन की अगर बल्लेबाजी आपने करीब से देखी दीप, तो विकेट लगातार गिरते जा रहे थे, पर वो खिलाड़ी अपना एक जबरदस्त संयम के साथ खड़े हुए, पहला अर्धशतक टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय में भी उन्होंने जड़ा और लग रहा था कि शायद कोई एक साथ मिल जाए और वो मैच खत्म करके आएंगे।
हम्म जी अगर आप देखें तो वही मसला रहा नीदरलैंड्स के लिए कि कोई उनको साथ देने वाला था ही नहीं। दूसरे छोर पे कोई भी बल्लेबाज ज़्यादा टिका नहीं, फिर ऊपर से दो रन आउट एक ओवर में और दो अच्छे उनके जो टॉप बल्लेबाज है दो रन आउट हो गए। तो अगर थोड़ा सा भी साथ मिलता, जो कि थोड़ा सा मिला, मीकरन ने थोड़ा सा दिया, लेकिन ऊपरी क्रम के कोई भी बल्लेबाज उनके साथ थोड़ी देर और रुक जाते तो शायद ये और ज़्यादा क्लोज होता या नतीजा कुछ अलग भी हो सकता था।
हम्म, नतीजा कुछ अलग हो सकता था, लेकिन यहां कुछ अलग नहीं होगा जिसका आप इंतजार कर रहे हैं। बिल्कुल वो घड़ी आ गई है, क्योंकि अब हम बात करेंगे थम्स अप स्टंप कैम तूफानी परफॉर्मर की। जी, स्टंप कैम के जरिए आप देख रहे हैं और इस वक्त भले ही आप ये देख रहे होंगे कि दीप भी व्हाइट शूज पहने हुए, हम भी व्हाइट शूज पहने हुए, लेकिन हम लोगों ने बात नहीं की थी पहले। ये बिल्कुल एक संयोगवश हो गया था और ये संयोगवश थम्स अप आपके साथ लेकर नहीं आया। थम्स अप सोच समझकर एक नजरिया लेकर आया है दीप cricket को देखने का, विकेट के पीछे से।
जी
आप तो विकेट के पीछे बहुत रहे भी हैं, पर ये अब कैमरे का नजरिया।
जी
और तूफान तो लाया तस्किन ने। पारी की पहली दो गेंद दो विकेट, डेथ ओवर में आते हैं दो विकेट, चार विकेट पच्चीस रन देकर।
जी बिल्कुल। और पिछले एक साल से अगर आप देखें तो उनमें उनकी गेंदबाजी में काफ़ी निखार है। उसके पहले चोट के चलते बाहर थे काफ़ी दिन, फिर ड्रॉप भी हुए थे और मेरे ख्याल से कुछ छः सात या आठ साल से खेल रहे हैं अंतर्राष्ट्रीय cricket, तो एक्सपीरियंस भी है।
खैर उनके पास वो टैलेंट तो पहले भी दिखा था हमें, लेकिन जो अब पिछले एक साल से देखने को मिल रहा है सही मिश्रण टैलेंट का, एक्सपीरियंस का और दिमाग का, जिस तरीके से आज उन्होंने पहले दो गेंदों में दो विकेट विकेट चटकाई, शानदार गेंद, लाइन और लेंथ सिंपल, ज़्यादा कुछ करने की सोच नहीं थी कि आके ज़्यादा तेज़ डालूंगा या कुछ अलग करूंगा, आके वो टेस्ट लेंथ में डाला, हर हल्की सी हरकत और दो दो गेंदों पे दो विकेट। और मेरे ख्याल से ये जो मैच्योरिटी दिखा रहे हैं तस्कीन पिछले साल भर से, वो देखने लायक है और ज़रूरी भी है बांग्लादेश के नज़रिए से।
बिल्कुल देव, जबरदस्त मैच्योरिटी यहां पर दिखाई है तस्कीन ने। और आप सोच रहे होंगे कि डिटेल कैसे आप देख सकते हैं इस स्टंप कैम विजन को, तो उसके लिए थम्स अप की बोतल है, यहां पर क्यूआर कोड है, मोबाइल निकालना है, स्कैन करना है और सारी डिटेल आपको मिल जाएगी ये नए वर्जन की, जिसका मजा आप हर स्क्रीन पर विकेट के पीछे से ले सकते हैं। और दीप, अगर इस मुकाबले को थोड़ा सा हम आगे चलें और शुरुआत आप देखें, जल्दी जल्दी विकेट गिर जाती है अब बांग्लादेश की। हालांकि एक अच्छी शुरुआत दिलाई जरूर थी नई जोड़ी ने, नाजमुल और सौम्य की।
बिल्कुल। बिल्कुल जी,
उसके बाद छिहत्तर पर पांच, अफीफ की वो अड़तीस रन की पारी कितनी अहम,
बहुत अहम थी। और ताजुब होता है कभी कभार, क्योंकि पिछले साल डेढ़ साल से मैं यही कहने की कोशिश कर रहा हूँ कि अफीफ जो हैं युवा खिलाड़ी हैं, बहुत काबिलियत है, इनको थोड़ी सी ऊपर कराएं बल्लेबाजी। ये पाँच नंबर उनके लिए खासकर टी ट्वेंटी cricket में उनके लिए बहुत पीछे, क्योंकि वो टच प्लेयर हैं, वैसे पावर हिटर नहीं है, तो अगर ऊपर या तीन या चार पे खेलेंगे तो बेहतर खेलेंगे। लिटन दास जिनका इतना अच्छा सीज़न रहा पिछला एक साल, ओपन करते हुए वो तीन पे खेल रहे हैं, तो वो समझ में नहीं आता ये जो थोड़े से ऊपर नीचे करते रहते हैं बैटिंग ऑर्डर, मेरे मेरे जहन से बाहर है क्यों। और अफीफ के जैसे आपने कहा कि अच्छे लय में है, बहुत काबिलियत है, उम्मीद करता हूँ कि थोड़ा सा ऊपर खिलाएं इनको।
और चलते चलते बिल्कुल आखिर में, बांग्लादेश भले ये मुकाबला जीत गई दीप, लेकिन क्या वो अगले मैच में कुछ चिंताओं के साथ जाएगी और नीदरलैंड्स हारने के बावजूद पॉजिटिव्स लेकर जाएगी?
देखिए बांग्लादेश के लिए मेरे ख्याल से एक जिसे कहते हैं ना मंकी ऑफ your back, कि चलो इस लेवल पे, इस स्तर पे विश्व कप का आपने पहला मैच जीता तो वो तो आपके दिमाग से निकल जाएगा। तो मेरे ख्याल से काफ़ी हद तक रिलीव्ड होगी बांग्लादेश की, चलो एक मैच तो जीते इस स्तर पे आके। तो मेरे ख्याल से वो एक एक बहुत बड़ा जो है प्रेशर जो है वो नहीं रहेगा बांग्लादेश के ऊपर। अब शायद थोड़ा सा और खुल के खेल सकते हैं। और जब आप बांग्लादेश या जिम्बाब्वे हो या आप you know नीदरलैंड्स के साथ खेलते हैं तो थोड़ा सा दबाव होता है, क्योंकि you are favourites to win it. दूसरी तरफ अगर हम नीदरलैंड्स की बात करें तो देखिए नीदरलैंड्स के लिए पॉजिटिव ये है कि एकरमैन जिनका बल्ला नहीं चल रहा था उनका बल्ला चलना शुरू हुआ है। बस सोच थोड़ा सा जो जो एरिया ऑफ कंसर्न है कि गेंदबाजी तो अच्छी रहती है लेकिन बल्लेबाज उतना ज़्यादा कंट्रीब्यूट नहीं कर रहे, तो वो कहीं ना कहीं सोच सोच रही होगी वो वो खेमा।
बिल्कुल, विक्रमजीत या बास डलीडे अगर आउट होते हैं तो फिर ये टीम थोड़ी सी ऐसा लगता है कि लड़खड़ा जाती है। बहुत बहुत शुक्रिया दीप हमारे साथ जुड़ने के लिए, तमाम बातचीत करने के लिए। तो Thums Up stump cam presents ESPN cricket for T twenty time out Hindi में आज इतना ही, फिर होगी आपसे मुलाकात, दीजिए इजाजत।